नमस्कार दोस्तों, health tec channel पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको becadexamin capsule के बारे में जानकारी देंगे, जो कि बहुत ही बेहतर कैप्सूल है। इस वीडियो में जानेंगे इस कैप्सूल को खाने से क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं, इसके डोज के बारे में, इसको किसको कितनी मात्रा में लेना है, इसकी मार्केट प्राइस, कंटेंट और साइड इफ़ेक्ट, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो फ्रेंड्स, कृपया वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको इसके बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, becadexamin capsule जिसके मार्केट प्राइस की बात करें तो अड़तीस रुपये इसकी मार्केट प्राइस है और फ्रेंड्स तीस कैप्सूल का ये एक शीशी में आता है। इसको ग्लैक्सो कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि बहुत ही बेहतर कंपनी है और फ्रेंड्स इस कंपनी की बहुत ही अच्छी अच्छी दवा आती है। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं becadexamin capsule के बारे में पूरी जानकारी, इसके फ़ायदे के बारे में। तो यह एक मल्टीविटामिन और मल्टी मिनरल कैप्सूल है। यह पूरी तरह से health सप्लीमेंट है, जो कि हमारे शरीर में मौजूद पोषक तत्वों की कमी को पूरा करता है। तो फ्रेंड्स, इस कैप्सूल का उपयोग शरीर में पोषक तत्वों की कमी को पूरा करने के लिए किया जाता है। पोषक तत्वों की कमी से शरीर में कमजोरी आ जाती है, चक्कर आता है या इसके अलावा थोड़ा सा काम करने पे थकान महसूस होती है, तो इन सब समस्याओं को ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा कमजोरी के कारण जो हाथ या पैरों में दर्द होने लगते हैं या झुनझुनाहट होने लगती है, तो इन सबको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, जो लोग दुबले पतले हैं, जिनके शरीर में विटामिन और मिनरल की कमी है, वे लोग इस कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B six, B twelve और vitamin C, nicotinamide, folic acid, calcium, copper sulphate, manganese, zinc, ये सब विटामिन इसमें पाए जाते हैं, जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं इस कैप्सूल के डोज के बारे में। तो becadexamin capsule को एक एडल्ट व्यक्ति सुबह खाना खाने के बाद एक कैप्सूल ले सकते हैं और आवश्यकता पड़ने पर सुबह शाम भी ले सकते हैं। इस कैप्सूल को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें, तभी इसका इस्तेमाल करें। इस कैप्सूल को लॉन्ग टाइम तक इस्तेमाल न करें। जितने दिन तक इस्तेमाल करना है अपने डॉक्टर से परामर्श ले लें, उतने दिन तक ही इस्तेमाल करें। और आइए फ्रेंड, जान लेते हैं इस कैप्सूल के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो वैसे तो इस कैप्सूल के साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम हैं, लेकिन किसी किसी को साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि सर दर्द होना, चक्कर आना, जी मचलाना, उल्टी होना, घबराहट होना या शरीर में खुजली होना, शरीर पे लाल दाने निकलना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसी कोई समस्या होती है तो इसको बंद करके अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी becadexamin capsule के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे।
तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।